हेलो फ्रेंट्स फिर एक बार बिटी टेक 11 में आप सभी का स्वागत है और आज हमारे पांच है और एट्रेक्टिव मोटर वर्ड की और से बाइक हैंड गार्ड प्रेंट्स यह जो प्रोड़क्ट है वो अमने ऑनलाइन स्टोर से बाइक किया है डिस्क्रिप्शन में हम लिंक दे देंगे जिसके कि आप डैरिक्ट्थी लिंक पर जाकर यह प्रोड़क्ट बाइक कर सकते हैं चले बॉक्स को करते हैं ओपन और देखते ही इंद बॉक्स हमे क्या-क्या मिल रहा है। मगर इस से पहले जाद ही आपको यह चनल अच्छा लगता है तो लाइक और शेर किजिए साथ सब्सक्राइब कीजिए और अपनों फ्रेंट्स के साथ भी शेयर किजिए तकि हर वीडियो की जानकरी मिलती रहा आपको सबसे पहले तो फ्रेंड्स कुछ इस तरह से सिंपल से बेग में हमें यह जो प्रोड़र के मिल रहा है और साथ में यह जो कुछ बॉल्ट क्लेंप और स्क्रू है वो इंस्टोरेशन एक्सेस की तरह से हमें मिल रहे है कि आए देखते हैं कि हमारा जो में प्रोड़ुक्त देख सकते हैं कि हमारा जो हेंड़ गार्ड है बाइक हेंड़ वह बढ़िया देखने में अभी लग रहा है आप देख सकते हैं तो कुछ है इस तरह से हमारा जो में प्रोड़क्त है वो इस तरह मूविंग कंडिशन में में मिल रहा है इंद बॉक्स और फ्रेंड्स इसका जो लुक है वो बहुत ही बढ़िया है यहां पर आप देख सकते ही यह जो प्रोड़क्त है उसका फिनिशिंग इसका जो पॉलिटी है वो बहुत ही बढ़िया है अब देख सकते हैं दोनों जो एंड्गार्ड है उसकी कंडिशन बहुत ही बढ़िया है कहीं पर किसी भी तरह का डेमेज नहीं हुआ इंद ट्रांस्पोर्ट में तो यह बहुत ही अच्छी बात है आये देखते हैं कि अब इसका जो लूख है वो कैसा है सबसे पहले फ्रेंट्स हमने यहां पर दोनों हैंड्गार्ड को फ्रेंट और बेक साइड दिखाने का प्रयत्न किया है आप देख सकते हैं कि उपर की और यह जो है वो फाइवर का ट्रांस्परंट पैनल हमें मिल रहा है वह बहुत ही बढ़ से यह डिजाइन होंगे दिखने को रहता है जो भी हमारी जो वाइक है स्पीवन तो फाइसको मैं जब प्रॉपर कॉलर में यह आप पर यह मिल रहा है तो यह सेंटर में यह एलेडी पैनल और नीचे और आम देखते हैं तो यहां पर भी मैट में यह डिजाइन पैनल दिया है और साथ में यहां पर यह जो है वो स्क्रू के लिए जो कि आपके बाइक के हिंडल में फिट होगा और यह जो है दिख रहा है वो मुवीं के लिए है यह जो एंडगाड है उसको यदि आप क्लोज करना साहत है जा दें तो यह मूवीं हो सकता है अब बात करते ही इसका बैक साइड की तो यह जो वायर है वह लीडी के लिए है साथ में यह रिक्टर है स्क्रूप है कि ये जो केबल है वह आपकी जो बाइक का इंडिकेटर है इसके साथ आपको पनेक करना है दिक है जो कारण cidos का क्वालिटी है वह अद्थ अच्छी है और बहुत ही हेवी लुक आपकी बाइक पोई हिंगाड कोई करेगा और साथ में फ्रेंड से ची है जो दोनों हिंगाड है उसमें जो फाइबर यूज किया हुआ है कंपणी ने वो बहुत अच्छी आपके लिए चलने वाली है चलिए अब इसको करते हैं इस्टॉल तो चलते हैं हमारी बाइक के पास प्रेंट से जो हैंड गाड है उसको आप अपने कर पर ही इस्टॉल कर सकते हैं मगर इसके लिए आपके पास कुछ इस तरह से इंस्टूमेंट होना आवश्यक है खास थार पर यह जो टूल है वो इसमें प्रॉपर फिट अप होता है आप देख सकते हैं इस तरह से तो यह टूल जो है वो आपके पास होना अवश्यक है तो ही आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं खुद ही अधर्वाइस आपको आटो स्टॉर पर जाना पड़ेगा और यह जो टूल है वो मार्केट में नॉर्मल यह 30 रूपय में आराम से आपको मिल जाएगा तो आये अब चलते हम अपनी बाइक के और और करते इसको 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 सबसे पहले फ्रेंट्स आपको यह जो दोनों साइट होल्डर लगा हुए होते इसको आपको निकालना होगा और यह थोड़ा सा जोड़ लगाने पर आराम से निकल जाते हैं अमने यहां पर बहले से इसको लूज कर दिया है तो यह इस तरह से आपको यह जो बोल्डर में से निकाल देना है इसमें कोई बॉल्ड या कुछ लगा हुआ हुआ नहीं इस सिल्फ गम से यह श्टिक किया ह आराम सी निकल सकता है अब देख सकते हैं इसको उइस को इंस्टोड करने के लिए जो कमपनियांं में यह 4 एक्सेसरी बार्रेस पर urgentर यह इसकी सिंपल इस तरह से यह लॉक हो जाता है और इसके बाद आपको इसके ओपर यह बड़ा लग दिया है वो लगाना है और उसके बाद यह जो छोटा सा रिंग दिया है वो इस तरह से आपको कुमागर फिट कर देने उसके बाद फ्रेंड्स आप जो यहाँ पर हमारा बाइक का हेंडल है आप देख सकते हैं यहाँ पर यह इसमें कुछ इस तरह से आ जाएगा और इसके बाद देख से तूल है वो आपको कुछ इस तरह से रुमाना है इसके कारण यह अंद्र आओ ही लोक हो जाएगा तो कुछ इस तरह से सिंपल से प्रोसेस से आप अपने भर पर ही इस्टोर कर सकते हैं आपके पास यह जो सिंपल सार्ड तूल है वो होना आवश्यक्त एंद बॉक्स क करना पड़ेगा तो कुछ है इस तरह का लूग आपकी बाइक का होने वाला है आप देख सकते हैं काफी कुपतुरत हमारा जो बाइक है इसका जो कॉलर है इसके साथ मैच अप हमने यह दोनों हैंगाट चोइस किये है और दूसरी बाद फैरेंस कि इसका जो कॉलर है वो यहां मेट में मिलती है तो कोई भी रंग की आपकी हो इसके साथ यह डेफिनेटली मैच अप करते हैं और यह जो है वो मूँ भी हो सकता है इस तरह से तो आप अपने ही साथ से इसको किसी भी एंगल पर अब रख सकते हैं और दूसरी बात कि यह जो यहां पर बोल्ट है वो टाइ कि फ़्यूरत सा तालूग हमारी पाक को प्रोवेट कर रहा है अब बात करके इसके जो एंडिकेटर है ङलीड़ इंडिकेटर इसके तो यह अपर यह जो घ्रियाओं ऑपCOола आप आप अपी चूरूब के इंडटेटर के जो connection है इससे तरह आपको जोड़ा हैm मगर अभी यह जो connection है वो आमने नहीं दिया एक क्योंकिल आमारी जो बाइक है वो हुछ homie ke एक आसे अब की जो बाइक है करिph करिभ वन या दो साल की इसका जो सबी electric part है wiring है इसकी warranty होती है तो यदि हम इसके सारा छेट खानी करेंगे तो ब्रैण्ट जो है वह आम हमें इसमें warranty नहीं लागो होने देगी तो इसलिए हमने अभी इसको wiring जो है वह इसी तरह से लगा हुआ रखा और जब इसकी वरॉंटी खतम होगी तब हम इसको कनेक्शन देगे जो हमारा इसका जो इनकी का वायरिंग है उसके साथ और फ्रेंड्स इसका जो लूग है बहुत ही बढ़िया हमें मिल रहा है और हमारा चो बाइक के कॉलर के साथ यह प्रॉपर्ली मैच हो जाता है तो बहुत ही बढ़िया लूग यहां पर हमें मिल रहा है आप देख सकते हैं